आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।
ये भ्रष्टाचार बहुत है Rajasthan में, और तो क्या, क्राइम बहुत हो रहा है। किसी को घूमने के लिए आठ नौ बजे के बाद में तो घूमना भी मुश्किल हो रहा है।
यूपी छोड़ दिया, अभी Rajasthan आ रहा है एक नंबर पर।
जो कुछ भी दिया है तो रेलवे को Congress ने दिया है, भाजपा ने क्या दिया है?
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ राधिका शर्मा। अगर बात की जाए Rajasthan की तो वहां पे इस टाइम Congress जो है वो पक्ष में है। साथ साथ में जिस तरह से वहां पे भी दंगे हो रहे हैं या छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो दुष्कर्म हो रहा है, क्या वो सही है? क्या देश हमारा बेटियों की सुरक्षा कर पाने में सक्षम है? जिस तरह से हमारे नेता, राजनेता बात करते हैं अपने चुनावों के टाइम पे, क्या उस तरह के काम वो करते हैं? आइए इसी विषय पे चर्चा कर लेते हैं कुछ Rajasthan के ही जो जनता है उनके साथ।
ये भ्रष्टाचार बहुत है Rajasthan में, और तो क्या, क्राइम बहुत हो रहा है।
अगर बात की जाए Congress है पक्ष में, तो Congress की अगर बात की जाए तो किस तरह की सुविधाएं मिल रही हैं Congress की तरफ
Congress की क्या सुविधा है? कुछ भी सुविधा नहीं है, उल्टा क्राइम चल रहा है। किसी को घूमने के लिए आठ नौ बजे के बाद में तो घूमना भी मुश्किल हो रहा है। कभी बोले तो दिन दिन दहाड़े भी मर्डर, अभी हमारे गांव के नज़दीक में भी हुआ था, रास्ते पे फेंक दिया मर्डर करके।
से? जी, रास्ते में पह-, फेंक दिया। जिस तरह के सरकार जब बात करती है चुनाव के टाइम पे, आपको ये दिया जाएगा, आपके लिए ये सुविधा होंगी, बेटियां आपकी एजुकेटेड होंगी, बच्चे आपके पढ़ लिख के शिक्षा करके उनका अच्छा भविष्य होगा, तो क्या वो भविष्य कहीं मिल रहा है? सुरक्षित हैं लोग वहां पे? सुरक्षित हैं बेटियां?
कोई कोई भी सुरक्षित नहीं है उधर, कहीं पे सुरक्षित तो आ, बोले तो जेंट्स लोग भी सुरक्षित नहीं है तो महिला किधर से सुरक्षित होगी? वो खुद की सुरक्षा महिला बोले तो जेंट्स लोग भी नहीं कर पा रहे हैं तो लेडीज किधर से करेंगे? उनके उधर के गांव के लोग तो इतने पढ़े लिखे भी नहीं रहते, तो फिर उनको कौन बोलता है कोई किधर क्या कौन सी कौन सी सुविधा चालू है कौन सी नहीं है, किसी को पता तो रहता नहीं।
हाँ जी, मतलब जो सरकारी योजना है उनके बारे में कुछ पता ही नहीं है, कोई जानकारी नहीं है।
गांव के लोगों को मालूम नहीं है,
क्या लगता है कि जिस तरह से ये काम किया जा रहा है वहां पे Congress की तरफ से, 2024 में क्या फिर से Congress के आने की उम्मीद है?
कोई उम्मीद नहीं।
क्या चाहते हैं, कौन आना चाहिए?
बीजेपी
बीजेपी। बीजेपी ने ऐसा क्या काम किया जो Congress ने किया?
नहीं, उधर कभी तो हमारे Congress है, बीजेपी से हमारे को उधर आने के बाद में पता चलेगा। उधर अभी सब लोग जहाँ पे बीजेपी है वहीं पे बीजेपी वाले सब बोल रहे हैं अच्छा है अच्छा है, तो फिर अभी जैसे योगी जी है तो उधर से पूरा जो एक नंबर पे जो आ रहा था वहीं से क्रम क्राइम खत्म हो गया।
हाँ, हाँ,
अभी Rajasthan एक नंबर पे आ रहा है।
हाँ, यूपी एक नंबर पे आ रहा था जी, क्या कहना?
वही
यूपी छोड़ दिया, अभी Rajasthan आ रहा है एक नंबर पर।
अब क्राइम में एक नंबर पे, तो क्या लगता है बीजेपी आएगी तो क्राइम खत्म हो जाएगा?
हाँ, Rajasthan आ रहा है। क्राइम तो कम हो ही गया ना बीजेपी आने से।
हाँ,
योगी जैसा ही चाहिए हमको भी।
योगी चाहिए।
हाँ, ठीक है जी।
तो क्या लगता है कि जो वोटिंग होगी, आप लोग बीजेपी को लेके आएंगे तो जो महिलाओं की सुरक्षा है, जो दुष्कर्म हो रहे हैं, बेटियों के साथ जो अत्याचार हो रहे हैं, वो रुकेंगे?
रुकेंगे क्यों नहीं रुकेंगे, सब रुकेंगे।
लेकिन इस तरह के जो क्राइम है ये तो मणिपुर में भी हो रहे हैं बीजेपी के राज
वह उधर का तो कुछ रहेगा साजिश लोगों का ही तो हो रहा है, हाँ, रहेगा तभी तो होता है, थोड़ी होता है नहीं।
उसमें साजिश रहेगा, तो क्या लगता है ये जिस तरह के निकल के आ रहे हैं मुद्दे की, इस तरह के जो शोषण हो रहे हैं महिलाओं के साथ, ये कहीं ना कहीं राजनीति का खेल है?
जैसे अभी जो लोग हैं उनका उधर कोई तो इश्यू तो उठाते नहीं है, हम्म, पकड़ते नहीं है, हाँ, तो फिर वो उनको तो उल्टा फायदा मिल रहा है।
हाँ, हाँ, किनको फायदा मिल रहा है?
जो क्राइम कर रहे हैं उनको,
जो क्राइम कर रहे हैं उनको फायदा मिल रहा
हाँ, तो उन उनको कोई दबाव भी नहीं रहता है कि कोई पकड़ लेगा या मारेगा पीटेगा, उनको कोई प्रेशर भी नहीं रहेगा, तो उनको तो आराम से कुछ भी कर सकते हैं वो।
है। हाँ, तो अगर देखा जाए, आप बात कर रहे हैं Congress की, जब से Congress है Rajasthan में तब से क्राइम बढ़ गए हैं, सुरक्षा नहीं है, योजनाओं का आपको पता नहीं है, लेकिन क्या भरोसा इस चीज का आपको है कि बीजेपी आएगी तो ये सारी चीजें खत्म होंगी क्राइम?
हम्म।
क्योंकि अगर देखा जाए क्राइम तो हर जगह हो रहे हैं, बीजेपी की सरकार हो या Congress की सरकार।
लेकिन इतना भी तो नहीं होना चाहिए। Rajasthan में तो कि हर एक दो दिन में सुनने को मिलता है, उधर मर्डर हो गया, इधर वो हो गया, इधर गायब हो गया आदमी। Rajasthan जितना तो किधर भी नहीं होता है।
भारतीय रेलवे कर्मचारी हैं।
जी।
आज पुरानी पेंशन बहाली के लिए ऑल इंडिया रेलवे मेन फेडरेशन के बैनर तले दिल्ली में आए हुए हैं।
जी हाँ जी।
हम लोगों की संख्या डेढ़ लाख प्लस है और हम लोग पुरानी पेंशन के लिए इसमें राज्य सरकार भी कर्मचारी हैं, केंद्र के तो सारे कर्मचारी हैं।
जी। हाँ, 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 कौन सी सरकार से तंग है?
हम लोग तंग आ गए हैं इस सरकार से, भाजपा सरकार से।
कोई Congress से दुखी है, कोई भाजपा से दुखी है।
Congress से मैं दुखी क्यों होऊंगा?
हाँ, हाँ,
जो भी कुछ रेल को दिया है, वर्ल्ड की सबसे बड़ी वो है जिसके जिसने जिसके नीचे इतने आदमी काम करते हैं, जो कुछ भी दिया है तो रेलवे को Congress ने दिया है, भाजपा ने क्या दिया है?
हाँ, अच्छा, भाजपा ने कुछ नहीं दिया, सब Congress ने दिया।
साइ, साइकिल अलाउंस बंद कर दिया, टीपीटी बंद कर दिया, और उसके बाद महंगाई बढ़ा दी, और उसकी कोई भी अलाउंस हम लोगों को मिल नहीं रहा है।
हाँ, हाँ, हाँ,
हम लोग का पास बंद कर दिया, सारी ऑनलाइन करके पूरी कटौती कर ले जा रहे हैं।
हाँ,
तो हम भाजपा कैसे हम खुश हैं भाजपा से?
हाँ,
जब हम कमाएंगे तभी तो घर पे अपना परिवार को जिया पाल पोस के बड़ा करेंगे।
हाँ,
जब हम अपने उतने पैसे में अपने परिवार का पालन पोषण नहीं कर पाएंगे तो ऐसी सरकार बनाने से क्या फ़ायदा?
हाँ, हाँ,
तो हम माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी से ये अनुरोध करना चाहते हैं कि हमारे जितने भी भारतीय एम्प्लॉय हैं, जितने भी सेंट्रल राज्य के जितने भी कर्मचारी हैं, सबको पुरानी पेंशन दें ताकि सबके बुढ़ापे में उनके जीवन अच्छे से कटे।
हाँ, हाँ, हम्म, हाँ। बात करें Congress की या बात करें बीजेपी की, जनता कहीं भी खुश नहीं है। किसी को अपनी पेंशन से दिक्कत है तो किसी को Rajasthan में जो है छोटे-छोटे बच्चों के साथ जो दुष्कर्म हो रहे हैं, वाकई में निंदनीय घटनाएं हैं जो है नहीं होनी चाहिए। दिक्कतें सबको है, जनता खुश कहीं भी नहीं है। इन्हीं सब खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv। कैमरामैन अंकित के साथ राधिका शर्मा, धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।